हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त। आज की ये वीडियो मैं बता रहा हूं आपको कि सीमा सुरक्षा बल बीएसएफएल बीएसएफ में कांस्टेबल के जनरल ड्यूटी के लिए रिक्तियां निकली हुई हैं और इन पदों में जो नियुक्तियां की जाएंगी वो केवल खेल कोटे से करी जाएंगी। और इसके अलावा लगभग एक हज़ार पद सीमा सुरक्षा बल में कांस्टेबल के हैं जो खेल कोटे से नहीं भरे जाएंगे। पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा। मैं यहाँ पर दोनों ही चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। बीएसएफ में खेल कोटे से कांस्टेबल की भर्ती हो रही है और बीएसएफ में जनरल लेवल पे बीएसएफ की भर्ती हो रही है, दोनों ही लेवल पे। अब मैं पहले बात करता हूं खेल कोटे की। सीमा सुरक्षा बल में खेल कोटे के तहत जो कांस्टेबल की जो जनरल ड्यूटी के लिए जो वैकेंसीज निकली हुई हैं, इन पदों के लिए तेईस खेलों में जो खिलाड़ी हैं उनकी नियुक्ति की जाएगी। कहने का मतलब मेरा ये है कि अगर जो तेईस खेल लिस्टेड हैं सीमा सुरक्षा बल में, अगर आप वो कोई भी खेल खेलते हैं तो आप सीमा सुरक्षा बल में अप्लाई कर सकते हैं। Constable general duty under sports quota, इसके लिए जो योग्यता है दसवीं की कक्षा पास की हुई हो आपने और भारतीय टीम के सदस्य के रूप में किसी नेशनल या इंटरनेशनल स्पोर्ट्स इवेंट में आपने भाग लिया हो। आयु सीमा की बात करें तो आयु सीमा 18 वर्ष से लेके 23 वर्ष के बीच में आपकी आयु होनी चाहिए और अधिकतम आयु सीमा में एस सी एस टी को पाँच साल की और ओबीसी को तीन साल की छूट दी हुई है। जो चयन का माध्यम है वो physical standard test, height bar test, documentation, sports trial और मेडिकल एग्जामिनेशन के माध्यम से इसमें चयन होना है। आवेदन शुल्क मात्र सौ रुपये है और एस सी एस टी और महिला आवेदकों को कोई भी शुल्क नहीं देना है। आपको दोस्तों करना क्या है, आपको मैं यहाँ पर जो लिंक दे रहा हूँ आपको यहाँ पर जाना है और इस लिंक पर जाकर टोटल नोटिफिकेशन आपको डाउनलोड करना है और टोटल नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के बाद में अपने डॉक्यूमेंटेशन डिजिटल फॉर्म में करनी है। वो कैसे करनी है ये भी मैं आपको अगली वीडियो में बता दूंगा और कोई परेशानी आए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। और यदि अभी तक भी आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा दीजिएगा। अब दोस्तों दूसरी वैकेंसीज मैं बता रहा हूँ, कांस्टेबल के लिए ही सीमा सुरक्षा बल में लगभग एक हज़ार पदों पर भर्ती निकली हुई है और ये नियुक्तियाँ कांस्टेबल के पद पर की जाएंगी और इसमें केवल पुरुष अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकते हैं।
कांस्टेबल के पद पर मान्यता प्राप्त स्कूल शिक्षा बोर्ड से दसवीं की कक्षा पास कक्षा पास की हो तथा साथ ही संबंधित ट्रेड में दो साल का अनुभव हो, या अगर आपके पास में आईटीआई का सर्टिफिकेट है तो आपको एक साल का अनुभव होगा तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। न्यूनतम योग्यता, जो न्यूनतम आयु सीमा है वो 18 से अधिकतम 23 साल तक है और एससी एसटी वर्ग को पाँच साल के लिए और ओबीसी को तीन साल के लिए इसमें छूट दी जा रही है। चयन प्रक्रिया का जो माध्यम है वो physical standard test, physical efficiency test, trade test और लिखित परीक्षा के आधार पर उम्मीदवारों का चयन किया जाएगा और इसमें भी आवेदन शुल्क मात्र सौ रुपये है, जिसका भुगतान आपको डीडी या आईपीओ से करना होगा। इसके लिए एससी और एसटी वर्ग के आवेदकों को शुल्क से छूट प्राप्त होगी। इसमें आपको जो डाक से जो आवेदन करना है उसके बता देता हूँ। ये आपको वेबसाइट मैंने यहाँ लिख दी है, यहाँ से आप पूरा नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, पूरा फॉर्म आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और यहाँ से पूरा फॉर्म डाउनलोड करने के बाद उसे भरने के बाद डीडी या सौ रुपये के आईपीओ के साथ आप उसे भर के संबंधित कार्यालय में भेज सकते हैं। और दोस्तों, यदि अभी तक भी आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बिल्कुल फ्री है, जिससे मेरे वीडियोस आने वाले टाइम आपको मिलते रहेंगे और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, मिलता हूं आपसे नए वीडियोस में, तब तक के लिए धन्यवाद।